नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS PCS academy में। और आज है 19 नवंबर और हम देख लेंगे आज 19 नवंबर के करंट अफेयर्स को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 19 नवंबर के करंट अफेयर्स। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है वो पढ़ लेंगे हम लोग। लिखा है कि हाल ही में सोशल मीडिया कंपनी मेटा ने भारत में प्रमुख किसे नियुक्त किया है? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है संध्या देवनाथन, इंदिरा नूई, पराग अग्रवाल और इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो है संध्या देवनाथन और इन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी से एमबीए किया हुआ है। चलिए आगे बढ़ेंगे। दूसरे क्वेश्चन में लिखा है कि हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने एटीपी रैंकिंग में सर्वाधिक अंक पाकर रिकॉर्ड बनाया है? तो ऑप्शन है नोवाक जोकोविक, Carl, Carlos Alcaraz, Rafael Nadal और इनमें से कोई नहीं। जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी कार्लोस अल्करेज और ये सबसे युवा खिलाड़ी हैं इस रैंकिंग को पाने वाले। ये सर्वप्रथम रैंकिंग इन्होंने पाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बाजरा मिशन शुरू किया है? ऑप्शन ए है आसाम, बी मणिपुर, सी पश्चिम बंगाल और डी ओडिशा। तो जो इसका सही आंसर है वो है ए आसाम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में कौन भारतीय सेना की पहली महिला स्काई डाइवर, ना कि ड्राइवर है, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है यहाँ पे, स्काई डाइवर, ये देखिए स्काई डाइविंग ऐसे की जाती है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है lance Naik Manju, captain Avani, lance Naik Bharti, इनमें से कोई नहीं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है sscgd और इस तरह की जो वनडे परीक्षाएं हैं उनके लिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है लांस नायक मंजू, ये पहली स्काई डाइवर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। चलिए पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में चर्चा में रही कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन है यहाँ पर A Uttar Pradesh, B Madhya Pradesh, C Bihar और डी उत्तराखंड। इसका जो सही आंसर है वो है उत्तर प्रदेश। और यह कतर कतरनिया घाट चर्चा में क्यों है? क्योंकि कल से यानी कि 18 नवंबर से इसको खोल दिया गया है 15 जून तक के लिए, यहाँ पर टूरिज़्म के लिए, और लोग जाएं वहाँ रहें। और यहाँ पर संथाल और थारू जनजाति रहती है, तो उनके बीच में कैंप लगाकर रहने का, उनके जो ट्रेडिशनल फूड है उसका, उस सब चीज़ों के लिए खोली गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे।
छः नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस, यहाँ पर किस उत्पाद को जीआई टैग देने की घोषणा की गई है? तो ऑप्शन ए है बुंदेलखंड का गठिया गेहूँ, फर्रुखाबाद की नमकीन, मथुरा के पेड़े और इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका सही आंसर है वो है बुंदेलखंड का गठिया गेहूँ। और मित्रों, आप जो भी हमारे साथ अटेम्प्ट कर रहे हैं, आप अपना स्कोर ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएँ। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे कि हमारा भी उत्साहवर्धन होता रहे। चलिए सात नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि हाल ही में किस संस्थान ने नगरीय निकायों, माफ़ कीजिएगा, नगरीय निकायों की वित्तीय स्थिति पर रिपोर्ट जारी की है? तो वो कौन सा संस्थान है? तो वित्तीय स्थिति रिपोर्ट जारी की है तो वह नीति आयोग, आरबीआई, शहरी विकास मंत्रालय और गृह मंत्रालय। तो जो नगरीय निकाय हैं और उनका जो वित्तीय स्थिति रिपोर्ट है वो है आरबीआई, उसने जारी किया है और ये हमारे संवैधानिक संस्था है। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और देख लेंगे कि हाल ही में गीता महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? तो वह है Punjab, option A, option B Haryana, option C Rajasthan और ऑप्शन डी दिल्ली। तो इसका जो सही आंसर है वो हरियाणा है। और दोस्तों, यदि आप पॉलिटी की पढ़ाई कर रहे हैं तो हमारे चैनल पे मयंक सर हैं जो पॉलिटी पढ़ा रहे हैं और sscgd और ssccgl, HSL के लिए इंग्लिश के जो बैचेस हैं वो इमरान सर के द्वारा पढ़ाया जा रहा है। और जो सीटेट है वो उसकी हिंदी और सीडीपी और ईवीएस वगैरह सब कुछ अर्पित सर के द्वारा पढ़ाया जा रहा है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इन सारी बातों का लाभ उठाएँ। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन देख लेंगे कि हाल ही में पश्चिम बंगाल का राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है जगदीप धनखड़, हृदय नारायण दीक्षित, सी वी आनंद बोस, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है वो है सी वी आनंद बोस। चलिए राज्यपाल की संवैधानिक स्थिति के बारे में हम थोड़ा देख लेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अनुच्छेद एक सौ तिरपन प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। ठीक है, राज्यपाल केंद्र सरकार का एक नामित नामित व्यक्ति होता है जिसे राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। संविधान के मुताबिक राज्यपाल दोहरी भूमिका अदा करता है। वह राज्य के मंत्रिपरिषद की सलाह मानने को बाध्य राज्य का संवैधानिक प्रमुख है।
वह केंद्र और राज्य सरकार के बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में कार्य करता है। चलिए आगे पढ़ेंगे। राज्यपाल अनुच्छेद एक सौ सत्तावन और एक सौ अट्ठावन के तहत राज्यपाल पद के लिए पात्रता संबंधी आवश्यकताओं को निर्दिष्ट किया गया है। राज्यपाल को संविधान के अनुच्छेद 161 के तहत क्षमादान और दंड विराम आदि की शक्ति प्राप्त है। कुछ विवेकाधीन शक्तियों के अतिरिक्त राज्यपाल को उसके अन्य सभी कार्यों में सहायता करने और सलाह के लिए मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक मंत्रिपरिषद का गठन किए जाने का प्रावधान है और ये अनुच्छेद एक में है। राज्यपाल, राज्य के मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाएगी एक सौ चौंसठ। तो ये कुछ संवैधानिक प्रावधान थे राज्यपाल से संबंधित। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे और यहाँ पर कह रहा है कि हाल ही में आयोजित नो मनी फॉर टेरर सम्मेलन कहाँ पर संपन्न हुआ? तो उसका पहला ऑप्शन है नई दिल्ली, दूसरा ऑप्शन है मुंबई, तीसरा लखनऊ और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन है नई दिल्ली, ऑप्शन ए। तो मित्रों ये थे कुछ महत्वपूर्ण दस करंट अफेयर्स जो आगामी आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी हो सकते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें और मुझे इजाज़त दीजिए। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।